Hello everyone, this is Ajay Shukla, faculty of English language at TargetWithAlok. तो जैसा कि आपको पता है कि प्रीपोजिशन टॉपिक को हमने बहुत ही शानदार तरीके से कवर किया और प्रीपोजिशन के उन महत्वपूर्ण कॉन्सेप्ट को हमने देखा जो वास्तव में बहुत आपके लिए बेनिफिशियल थे और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट थे। ठीक उसी तरीके से आज के इस सेशन में हम कंजंक्शन को समझेंगे। कंजंक्शन के इंपॉर्टेंस को हम किसी भी तरीके से इग्नोर नहीं कर सकते। इसकी वजह क्या है? क्योंकि अगर आप कंजंक्शन को बेहतर तरीके से सीख जाते हैं या समझ जाते हैं तो आप न केवल कंजंक्शन से रिलेटेड क्वेश्चंस को करने में कैपेबल हो पाएंगे, बल्कि आप अगर सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट, जिसे हम सिंटैक्स टॉपिक के नाम से भी जानते हैं, तो इसके बहुत सारे ऐसे कॉन्सेप्ट्स हैं जो सिंटैक्स टॉपिक में एक्चुअल में एप्लीकेबल होते हैं। तो इसी वजह से आपको ये भी टॉपिक बहुत ही बेहतर तरीके से जानना और समझना है, क्योंकि आप कहते हैं ना एक तीर से दो निशाना, वही वाली स्थिति होगी कंजंक्शन टॉपिक के साथ भी। आप क्वेश्चन डेफिनेटली कर लेंगे कंजंक्शन से रिलेटेड, लेकिन साथ ही साथ आप सिंटैक्स के भी काफ़ी कॉन्सेप्ट इसमें सीख जाएंगे। तो आइए इस ब्यूटीफुल सेशन की शुरुआत करते हैं। तो पहले हम समझेंगे कि कंजंक्शन है क्या। जैसे कंजंक्शन को हम समझेंगे, भाई कंजंक्शन हम देखते हैं, ठीक है। अब अगर कंजंक्शन की हम बात करें कि कंजंक्शन होता क्या है, तो यहाँ पे जंक्शन आप देखेंगे, यहाँ पे क्या लिखा है, जंक्शन। और कंजंक्शन की जैसे ही डेफिनेशन की हम बात करेंगे तो कंजंक्शन वो पार्ट्स ऑफ स्पीच होता है जो वर्ड्स या फिर सेंटेंस या क्लॉजेस को जोड़ने के लिए यूज किया जाता है। यानी हम कह सकते हैं टू ज्वाइन, है ना, इसको हम कह सकते हैं टू ज्वाइन, ये वर्ड्स को जोड़ सकता है, वर्ड्स, ठीक है। इसी तरीके से इसका यूज सेंटेंसेस को जोड़ने के लिए किया जाता है, है ना, टू ज्वाइन वर्ड सेंटेंसेस। इसी तरीके से क्लॉजेस, क्लॉजेस एक्सेट्रा। तो मतलब ये कंजंक्शन का काम होता है कि वो वर्ड्स को जोड़ सकता है, फ्रेज को जोड़ सकता है, क्लॉजेस को जोड़ सकता है, सेंटेंसेस को जोड़ने के लिए यूज किया जाता है। जनरली किताबों में आप अलग-अलग तरीके से देखेंगे कि कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन क्या होता है, फिर कोऑर्डिनेटिंग के अलग-अलग पार्ट्स आप देखेंगे कि उसमें क्यूमुलेटिव या कोपुलेटिव क्या होता है, इलेटिव क्या होता है, इसी तरीके से एडवर्सेटिव क्या होता है, लेकिन उसको कॉम्प्लेक्स बनाने की कोई आवश्यकता नहीं है। एक दूसरा भी आपको दे देगा कि भाई सबऑर्डिनेटिंग क्या होता है, सबऑर्डिनेटिंग के कौन-कौन से सेगमेंट्स होते हैं। तो उस तरीके से जब आप पढ़ते हैं तो बहुत ज़्यादा कहीं ना कहीं वो मिक्स्ड हो जाता है और आप क्वेश्चन न करने के बजाय बल्कि आप हमेशा फोकस हो जाते हैं काइंड्स को रटने में। नहीं, आप पूरे कंजंक्शन को दो तरीके से मात्र पढ़ेंगे। अगर मैं बताऊं कि पूरा कंजंक्शन दो तरीके से किस तरीके से पढ़ेंगे आप, तो एक होगा सिंगल और एक होगा पेयर्ड कंजंक्शन। अब जब मैं बोलता हूं सिंगल और पेयर्ड, तो इसका मतलब ये है कि ऐसे कंजंक्शन जो किसी भी सेंटेंस में अकेले यूज किए जाते हैं, अगर अकेले आएंगे तो सिंगल कहलाएंगे, और ऐसे कंजंक्शन जो किसी भी सेंटेंस में पेयर्ड फॉर्म में यूज किए जाते हैं, अर्थात उनका अगर सेंटेंस में यूज किया जाता है तो पेयर में यूज किए जाते हैं, तो इस तरीके के कंजंक्शन को हम पेयर्ड फॉर्म में रखते हैं या फिर पेयर्ड कंजंक्शन के अंतर्गत रखते हैं। जैसे अगर हम एग्जाम्पल के तौर पे दें तो जैसे मैंने बोला एंड हो गया, इसी तरीके से बट हो गया, इसी तरीके से है ना येट हो गया, इसी तरीके से हावेवर हो गया, हावेवर हो गया, एक्सेट्रा, ये सब क्या है, कंजंक्शन कहलाएंगे। ठीक है, ये सब क्या है, कंजंक्शन के पार्ट कहलाएंगे। कंजंक्शन को हम दो तरीके से पढ़ेंगे, एक तो सिंगल के अंतर्गत पढ़ेंगे, सिंगल, तो सिंगल में ये बात जरूर है कि जितने भी कॉन्सेप्ट होंगे सिंगल से रिलेटेड, जो भी रूल्स होंगे, जो भी कॉन्सेप्ट आपको जानना चाहिए, तो उन सभी रूल्स को मैं डिफाइन करूंगा। तो एक सिंगल के अंतर्गत आप पढ़ेंगे और साथ ही साथ एक पेयर्ड कंजंक्शन को भी आप पढ़ेंगे। तो दो तरीके से हम पढ़ेंगे, तो एक सिंगल होगा और एक होगा पेयर्ड कंजंक्शन। तो आइए एक एक करके हम समझते हैं कंजंक्शन की इंपॉर्टेंस को और किस कंजंक्शन के साथ कौन सा कॉन्सेप्ट एप्लीकेबल होगा, उन सभी रूल्स या मेथड को बेहतरीन तरीके से हम कोशिश करेंगे कि वाइंड अप कर दें। ठीक, अब अगर बात करें कि कंजंक्शन की, तो जैसे कुछ कंजंक्शन के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। जैसे आइदर होता है, ठीक है, अब आइदर के साथ किसी भी सेंटेंस में आप देखेंगे तो आइदर के साथ हमेशा और का यूज किया जाता है, मतलब आइदर आया तो ये अपने साथ और लेके आएगा। इसी तरीके से नाइदर की बात करें, नाइदर, तो नाइदर के साथ हमेशा नॉर का यूज किया जाता है। ठीक है, नाइदर के साथ नॉर का यूज किया जाता है। उसी तरीके से नॉट ओनली की बात करें, अगर किसी भी सेंटेंस में नॉट ओनली की बात करेंगे तो नॉट ओनली के साथ क्या आता है, बट ऑल्सो का यूज किया जाएगा। ठीक है, बट ऑल्सो, बट ऑल्सो। यहीं पे अगर आप देखेंगे बोथ है, तो बोथ के साथ हम जब भी यूज करते हैं तो बोथ के साथ हमेशा पेयर जो बनेगा वो एंड का बनता है, यानी ये चार कंजंक्शन है। ठीक है, तो आइदर के साथ हमने किसका यूज किया, और नाइदर के साथ nor, not only but also, both के साथ एंड की कंडीशन यहाँ पर बन गई। अब कुछ चीजें ये है कि ठीक है पेयर फॉर्म में जरूर यूज होता है, तो इनके साथ जिस तरीके का पेयर दिया है उसी तरीके के पेयर को आपको यूज करना है। बस इस बात का ख्याल रखना है कि और के स्थान पे नॉर या नॉर के स्थान पे और का यूज नहीं होगा। ठीक उसी तरीके से बट आल्सो के स्थान पे केवल बट या फिर आल्सो का यूज नहीं होगा, आएगा तो बट आल्सो ही आएगा। उसी तरीके से एग्जामिनर आपको बोथ के साथ एंड ना दे करके एज वेल एज देगा। तो एक कंडीशन तो ये हो गई कि पहली बात तो हमेशा इनका एक्यूरेट पेयर यूज होना चाहिए, पहला पॉइंट। दूसरा एक चीज आप हमेशा याद रखिएगा कि जितने भी वर्ड्स यहाँ पे लिखे गए हैं, यानी अगर आप किसी भी सेंटेंस में कंजंक्शन आइदर यूज करते हैं तो और तो आप इसके साथ फॉलो करेंगे नो डाउट, लेकिन हमेशा इसके साथ सेम पार्ट्स ऑफ स्पीच के रूल को एप्लीकेबल किया जाता है। जब मैं बात करता हूं सेम पार्ट्स ऑफ स्पीच के रूल को एप्लीकेबल किया जाता है, तो इसका मतलब ये है कि जब आप किसी भी सेंटेंस में आप इनमें से किसी भी एक कंजंक्शन का यूज करते हैं तो इनके साथ सेम टाइप के एक्शन वाले यानी सेम टाइप के काम करने वाले वर्ड का यूज होना चाहिए। पॉइंट ये निकला कि अगर आपने आइदर के साथ किसी एडजेक्टिव का यूज किया तो आप और के साथ भी एडजेक्टिव का ही यूज करेंगे। आप ये नहीं कह सकते हैं कि आइदर के साथ एडजेक्टिव आया है तो और के साथ आप वर्ब यूज कर दें, कभी नहीं। आप दूसरी पॉइंट यह है कि मतलब एडजेक्टिव है तो एडजेक्टिव दोनों के साथ आएगा, वर्ब है तो वर्ब दोनों के साथ आएगा, प्रेपोजिशन है तो प्रेपोजिशन दोनों के साथ आएगा। किसी भी स्थिति में आप इनको मिसमैच नहीं कर सकते हैं।
दूसरा, अगर आप इनको सब्जेक्ट के स्थान पर यूज करते हैं तो दोनों जो वर्ड होंगे वो एग्जैक्टली एज ए सब्जेक्ट के फॉर्म में ही यूज होना चाहिए। ये जो रूल बता रहा हूं ये रूल इन सभी कंजंक्शन के साथ एप्लीकेबल होता है, ठीक है। जैसे मैं समझाता हूं, मैंने कहा यू आर, मैंने कहा यू आर, ठीक, not only, you are not only honest, honest, ठीक है, बट ऑल्सो, बट ऑल्सो, ठीक है, इंटेलिजेंट। ये एक सेंटेंस मैंने लिखा इंटेलिजेंट, ठीक, सेंटेंस है। मैंने कहा you are not only honest but also intelligent, पहला सेंटेंस। फिर मैंने कहा, ठीक, मैंने कहा you are both, you are, you are both, ठीक है, you are both honest and intelligent, honest, honest and intelligent, ये मैंने इसको यूज कर दिया, you are both honest and intelligent, ठीक है। तो you are both honest and intelligent, ये दूसरा सेंटेंस हो गया, किससे रिलेटेड, कंजंक्शन से रिलेटेड। फिर इसी तरीके से मैंने कहा he has bought, he has bought, ठीक है, he has bought either, either a house, house और अ कार, ठीक है, और अ कार, ये हो गया। मैंने कहा he has bought either a house और अ कार, ये हो गया। अच्छा, मैं अगले पेज में थोड़ा सा आपको एक्सप्लेन करने की कोशिश कर रहा हूं, फिलहाल पहले इसको समझ लीजिए, फिर मैं इस सी का कॉन्सेप्ट अगले पेज में एक्सप्लेन करता हूं। आप पाएंगे कि नॉट ओनली के बाद यहाँ पे क्या आया है, तो बोलेंगे ऑनेस्ट आया है, एडजेक्टिव, तो बट ऑल्सो के बाद भी क्या होना चाहिए, एडजेक्टिव आएगा। इसी तरीके से बोथ के बाद क्या आया है, ऑनेस्ट, तो यहाँ पे एंड के बाद भी क्या है, इंटेलिजेंट, अर्थात एडजेक्टिव है। वहीं पे आपने देखा कि बॉट के बाद यहाँ पे लिखा है आइदर, आइदर के बाद यहाँ पे अ हाउस है जो कि एक नाउन है और ऑब्जेक्ट भी आप बोल सकते हैं, और इसी तरीके से और के बाद भी अ कार है जो कि एक ऑब्जेक्ट है। अब एग्जामिनर कई बार आपको पेयर ठीक करके कंफ्यूज कर सकता है। जैसे मैं देता हूं अगले एग्जाम्पल में, इसी को सबसे लास्ट वाले एग्जाम्पल को दूसरे अंदाज में समझिएगा। एग्जामिनर आपको ऐसे दे सकता है, ही हैज, ही हैज, ठीक है, ही हैज, ओके, आइदर, ऐसे सेंटेंस देगा, ही हैज आइदर, ठीक है, either bought, bought a house और ओके अ कार। ये देखिए एग्जामिनर आपको इस तरीके का दे सकता है। मैं समझाता हूं, यहां पे आप देखेंगे तो कई लोग हैं इसको सही कर देंगे, ठीक है। आप सोचेंगे आइदर के साथ और दिया है, बिल्कुल आइदर के साथ और दिया भी है, लेकिन थोड़ा सा आपको गौर करने की जरूरत है कि आइदर के बाद क्या आया है तो आप बोलेंगे वर्ब है, ठीक है, जबकि और के बाद क्या आया है तो आप बोलेंगे यहाँ पे आकार है, ऑब्जेक्ट यूज किया गया है, यानी नाउन की कंडीशन बनी है। तो पेयर तो यहाँ पे डेफिनेटली सही है, पेयर में किसी भी प्रकार की कमी नहीं है, लेकिन आप अगर देखेंगे तो नेचर जो है वर्ड का वो गलत हो जा रहा है इनके साथ, मतलब सेम टाइप के वर्ड या सेम टाइप के फंक्शन करने वाले वर्ड का यूज किया ही नहीं गया है। इस वजह से आपको सेंटेंस इस तरीके से दे सकता है। मान लीजिए इसको स्पॉटिंग एरर में मैं डिवाइड करना चाहूं तो एग्जामिनर आपको दे सकता है ए पार्ट इसको दे देगा, ठीक है, इसी तरीके से बी पार्ट आपको ऐसे दे सकता है, ये वाला बी हो गया, और सी पार्ट इसको दे सकता है, और लास्ट में एग्जामिनर जो है नो एरर आपको दे देगा। अब यहाँ पे ये डी पार्ट होगा। अब आपको पता है कि इसकी पोजीशन कहाँ होना चाहिए, तो ये आइदर जो है वो अ हाउस के पहले होना चाहिए, यानी बॉट के ठीक बाद। तो आप ऐसे बोलेंगे he has bought either a house और अ कार, ये कंडीशन बनेगी। तो मुझे लगता है ये पेयर वाला कंडीशन आपको बढ़िया से समझ में आ गया होगा, यहां तक किसी भी प्रकार के डाउट्स या कंफ्यूजन्स नहीं हुए होंगे। आप हमेशा पेयर को याद रखिएगा, ये चारों के साथ एप्लीकेबल होगा, ये चार जितने हैं इनके साथ एप्लीकेबल अवश्य होगा। अगले की बात करते हैं, कुछ अदर इंपॉर्टेंट जितने भी इंपॉर्टेंट कंजंक्शंस हैं उनके बारे में आइए देख लेते हैं, ठीक। अब अगर जैसे हार्डली का आप कहीं भी यूज करते हैं, ठीक है, हार्डली आ जाए और इसी तरीके से स्कार्सली, ठीक है, हार्डली आ जाए और इसी तरीके से स्कार्सली का आप यूज करते हैं, तो हार्डली स्कार्सली के साथ आप पेयर के रूप में व्हेन का यूज करेंगे या फिर आप बिफोर का यूज करेंगे, ठीक है, या तो आप व्हेन का यूज करेंगे या तो बिफोर का। साथ ही साथ मान लीजिए नो सूनर किसी भी सेंटेंस में आ गया है, ठीक है, नो सूनर, तो नो सूनर के साथ क्या आएगा, तो आप नो सूनर के साथ then की स्थिति को लिख देंगे, ठीक। अच्छा, यहाँ पे थोड़ा सा ये पेयर में तो ध्यान देने की आवश्यकता है, लेकिन क्वेश्चन जो कैसे बनते हैं इसमें भी सबसे ज्यादा हमें फोकस करने की जरूरत है। अब अगर क्वेश्चन के नेचर के ऊपर आप देखेंगे कि इससे एक्चुअल में किस तरीके के क्वेश्चंस बनते हैं, ये बनते रहे हैं, तो एक चीज आप याद रखिएगा, पेयर तो चलिए ठीक है, नो डाउट पेयर तो हमें दिमाग पर रखना पड़ेगा कि नो सूनर आया है तो then आना चाहिए, और हार्डली स्कर्सली आएगा तो इसके साथ वेन या बिफोर आएगा। बट जानते हैं यहाँ पे अगर किसी भी सेंटेंस की शुरुआत अगर नो सूनर से होती है या फिर आप हार्डली स्कर्सली से करते हैं तो इसमें इन्वर्जन की कंडीशन भी अप्लाई होती है, यानी अगर सेंटेंस के आरंभ में आप इनका यूज कर देते हैं तो आप इन्वर्जन को भी अप्लाई करते हैं। Inversion is very important topic, ठीक है। इन्वर्जन का मतलब क्या हुआ कि जब वर्ब का सब्जेक्ट के पहले यूज कर दिया जाता है, so this is called as inversion. It means putting the verb before the subject is called as inversion. तो यहां पे आप इन्वर्जन की कंडीशन को भी लागू करते हैं। आइए मैं बताता हूं कैसे। जैसे मैंने कहा नो सूनर, ठीक है, सेंटेंस है नो सूनर, no sooner did okay he see his parents, see his parents, ठीक है, ये मैंने लिखा। ओके, मैंने कहा no sooner did okay he see his parents, फिर मैंने कहा then, then he started, he started, ठीक है, अब यहाँ पे मैं लिख देता हूँ वीपिंग, ठीक है, ही स्टार्टेड वीपिंग हो गया। No sooner did see, did he okay see his parents then he started weeping. इस सेंटेंस में आप पाएँगे तो नो सूनर तो आया है, हाँ, नो सूनर के साथ आप पाएँगे then भी आया है, बिल्कुल then की भी कंडीशन बनी है। अब इसके तुरंत बाद आपने देखा कि ये क्या है, हेल्पिंग वर्ब, इसका मतलब यहाँ पे इन्वर्जन की कंडीशन लागू होगी। तो ये जितने भी हैं, चाहे हार्डली स्कर्सली या नो सूनर से अगर सेंटेंस की शुरुआत की जाती है तो आप हमेशा इन्वर्जन को अप्लाई कर देते हैं। तो होप करता हूं ये लाइन आपको समझ में आ गया होगा। जैसे अगले पेज में मैं डिफाइन कर देता हूं एक और, जैसे मैंने कहा हार्डली, ठीक है, hardly, hardly had he, okay, hardly had he reached there, ठीक है, hardly had he reached there, ठीक है, there when he was asked, he was asked, ठीक है, आस्क्ड, मैंने कहा hardly had he reached there, okay, when he was asked to leave, okay, for Mumbai, ठीक है, ये देखिए अब इस सेंटेंस को ही आप देख लीजिए, तो यहाँ पे भी किसकी कंडीशन रखी गई है, यानी हार्डली है, तो हार्डली स्कर्सली के साथ हम पेयर के रूप में या तो व्हेन का यूज करते हैं या तो बिफोर का। मैंने व्हेन की कंडीशन को रख दी। दूसरा, यहाँ पे आप पाएँगे कि इन्वर्जन की कंडीशन लागू की गई है, यानी सब्जेक्ट के ठीक पहले क्या आई है, हेल्पिंग वर्ब, मेन वर्ब सब्जेक्ट के बाद। हालाँकि इसमें देखेंगे तो पार्शियल इन्वर्जन की कंडीशन लागू होती है। पार्शियल इन्वर्जन का मतलब ये होता है कि जब वर्ब का यानी मेन वर्ब सब्जेक्ट के बाद आए और हेल्पिंग वर्ब सब्जेक्ट के पहले आ जाए, तो इस स्थिति को हम पार्शियल इन्वर्जन से डिनोट करते हैं, या फिर कह सकते हैं कि पार्शियल इन्वर्जन के नाम से इसको जाना जाता है। मुझे लगता है ये पॉइंट आपको बढ़िया से क्लियर हो गया होगा, जहाँ तक किसी भी प्रकार के डाउट्स ये कोई कंफ्यूजन नहीं हुए होंगे। एक चीज और जो आपको जानना जरूरी है, इतना जैसे आपने समझ लिया, अभी मैंने आपको ये पढ़ाया था, ठीक है, आइदर के साथ मैंने पढ़ाया था कि हाँ आइदर के साथ किसका पेयर बनेगा, और इसी तरीके से मैंने बोला था नाइदर है और नाइदर के साथ क्या बनेगा, नॉर, ठीक है, ये बनाया था। इसी तरीके से नॉट ओनली मैंने बताया था कि भाई नॉट ओनली के साथ क्या यूज होगा, तो आप पढ़ेंगे यहाँ पे बट ऑल्सो, ये हमने देखा भी था, ठीक है। अच्छा, एक चीज आप याद रखिएगा, कई बार इससे सब्जेक्ट ऑफ एग्रीमेंट से क्वेश्चन बनते हैं, यानी पेयर न दे करके, यानी पेयर तो सही देगा और साथ साथ आपसे जो गलती करवाएगा वो वर्ब की गलती करवाएगा। एक सेंटेंस मैं देता हूं तो आप समझ पाएँगे। मैंने कहा मैंने कहा नॉट ओनली, नॉट ओनली, ठीक है, यू बट ऑल्सो, ठीक, बट ऑल्सो, मैंने कहा not only you but also, ठीक है, आई, ठीक, आर रिस्पॉन्सिबल, सिबल, ठीक है, फॉर दिस, ओके, मिस्टेक, ठीक। ये मान लीजिए मैंने सेंटेंस लिख दिया, ये सेंटेंस मैंने लिखा कि not only you but also I are responsible for this mistake. अब जब भी किसी भी सेंटेंस में आप अगर देखेंगे कि एज ए सब्जेक्ट, यानी सब्जेक्ट के रूप में, यानी सब्जेक्ट के साथ इनका यूज किया गया हो, इन तीनों में से कोई भी आ जाए, आइदर के साथ और आएगा, नाइदर के साथ नॉर आएगा, नॉट ओनली के साथ बट ऑल्सो, तो पॉइंट ये निकलेगा कि जैसे यहाँ पे आप देखेंगे यू है और यहाँ पे आपने देखा आई है, तो जब वर्ब यूज करने की बात आती है तो हमेशा नजदीक वाले के अकॉर्डिंग आप यूज करेंगे। अब अगर मैं बोलूं कि आर जो है ये किसके अकॉर्डिंग होना चाहिए, यू के कि आई के, तो आप जवाब देंगे सर यू के अनुसार नहीं आएगा बल्कि आई के अनुसार आएगा। तो आई के साथ आर नहीं होता है, तो आई के साथ आप किसका यूज करेंगे, एम। ये तो मैंने कहा not only you but also I am responsible for this mistake. आप इस एक्सप्रेशन को फॉलो करेंगे, या दूसरे शब्दों में ऐसे बोले कि अगर इनका कहीं भी यूज किया जाए तो इनके साथ जो वर्ब की कंडीशन बनेगी, है ना, हमेशा इनके बाद जिस तरीके का नाउन या प्रोनाउन होगा उसी तरीके से आप यूज करेंगे। इनके बाद अगर सिंगुलर नाउन या प्रोनाउन है तो आप सिंगुलर वर्ब का यूज करेंगे, है ना, अगर प्लूरल है तो प्लूरल का आप यूज करेंगे। या कुल मिलाकर के नजदीक वाले के अकॉर्डिंग आप वर्ब को अलाउ करते हैं गिवन सेंटेंस में, यानी यहाँ पे एम आएगा आई के अकॉर्डिंग, ना कि आर आएगा यू के अकॉर्डिंग। तो नजदीक वाला याद रखिएगा। तो मैंने कहा ना कि एक तो कॉन्सेप्ट आपका कंजंक्शन का तो सीख ही रहे हैं, डेफिनेटली कंजंक्शन का आप सीख ही रहे हैं, लेकिन कंजंक्शन के साथ साथ आप कॉन्सेप्ट किसका सीख रहे हैं, तो आपका जवाब होगा सर कंजंक्शन का तो हम सीख ही रहे हैं, लेकिन सिंटैक्स टॉपिक के भी कॉन्सेप्ट को हम बहुत ज्यादा अच्छे से सीख रहे हैं। तो होप करता हूं ये लाइन आपको यहां तक क्लियर हो गई होगी, यहां तक कोई भी डाउट या कंफ्यूजन नहीं हुआ होगा, ठीक है। बाद वाले के अनुसार आप यूज करेंगे या फिर कह सकते हैं नजदीक वाले के अकॉर्डिंग, ठीक है। हाँ, अब अगला देखते हैं, नेक्स्ट की कंडीशन देखते हैं। अब जैसे ऑल्दो होता है, ऑल्दो, ठीक है, अगर हम ऑल्दो की बात करें, ऑल्दो, ठीक, या फिर हम दो कह सकते हैं, एक तो होगा ऑल्दो और एक होता है दो। अब दो या ऑल्दो के साथ या तो आप येट का पेयर यूज करेंगे या तो आप कॉमा। ध्यान से समझिएगा, मैंने कहा किसी भी सेंटेंस में अगर आप दो का यूज करें या फिर ऑल्दो, इसके साथ जो पेयर बनेगा वो पेयर बनेगा या तो आप येट के पेयर में आप इसे यूज करेंगे या तो आप इसे कॉमा लगा करके यूज करेंगे। ज्यादातर येट ही आता है।
आप इसका यूज तब करते हैं कि दो विरोधाभासी वाक्यों को जोड़ने के लिए, मतलब कंट्रास्ट क्रिएट करने के लिए किसी भी सेंटेंस में आप ऑल्दो या दो का यूज करेंगे। कंट्राडिक्शन का सेंस देना चाहते हैं, कंट्रास्ट क्रिएट करना चाहते हैं, तो आप प्रत्येक दशा में ऑल्दो के साथ या दो के साथ येट का यूज करते हैं। जैसे मैंने कहा हालांकि वो गरीब है फिर भी ईमानदार है, हालांकि वो गरीब है फिर भी ईमानदार है, तो यहाँ पे दो विरोधाभासी स्टेटमेंट है, हालांकि वो अमीर है फिर भी कंजूस है, है ना। इसी तरीके से हालांकि आपने कड़ी मेहनत की फिर भी आप असफल हो गए। तो इस प्रकार के सेंटेंस जिसमें विरोधाभास की भावना प्रकट हो, तो विरोधाभास का भावना प्रकट करने के लिए आप प्रत्येक दशा में ऑल्दो या दो का यूज करते हैं और इसके साथ जो पेयर बनता है या तो येट का या तो आप कॉमा के पेयर को अलाउ करते हैं। जैसे ऐसे सेंटेंस लिख सकते हैं कि ऑल्दो, मैंने कहा ऑल्दो, ठीक है, although he worked hard, he worked hard, ये मैंने कहा ऑल्दो ही वर्कड हार्ड, ठीक, worked hard, yet he failed, yet he okay failed, okay, हाँ, ये मैंने कहा although he worked hard yet he failed. उसी तरीके से मैं कहूं, ठीक है, मैंने कहा although, although, although he is, he is poor, ठीक है, yet, yet he is, he is honest, ये ठीक। अब सेंटेंस देखिए, मैंने कहा ऑल्दो ही इज पुअर, हालांकि वो गरीब है, येट फिर भी ही इज ऑनेस्ट, फिर भी वो ईमानदार है। Although he is poor yet he is honest, तो यहाँ पे कंट्रास्ट क्रिएट कर रहा है। तो इधर वाले सेंटेंस को आप पढ़ेंगे, ये वाला हिस्सा तो ये वाला होगा, फिर जोड़ने के लिए आपने इसका यूज किया, फिर अगेन आपने देखा यहाँ पे कंट्रास्ट का भाव प्रकट कर रहा है। तो इन दोनों को अगर आप मिला के पढ़ेंगे तो आपको कंट्राडिक्शन का सेंस जरूर मिलेगा। तो ये, ये पॉइंट है जिनको आपको दिमाग में रखना है, ऑल्दो और दो से रिलेटेड कॉन्सेप्ट। आप ऑल्दो के स्थान पे दो का भी यूज कर सकते हैं, आप चाहे तो जहां पे येट का यूज किया गया है वहां पे केवल कॉमा का भी यूज किया जा सकता है। कई बार ऐसा होता है कि येट या कॉमा एक साथ भी दे देता है, तो आपको घबराने की बिल्कुल जरूरत नहीं है। तो अब करता हूं, ये लाइन आपको बहुत अच्छे से क्लियर हुई होगी, यहां तक किसी भी प्रकार के डाउट्स या कंफ्यूजन नहीं हुए होंगे। अब बात आती है अगले की। भाई अगले कंजंक्शन को हम समझ लेते हैं कि और भी कौन से कंजंक्शंस हैं जो आपके लिए जानना जरूरी है। देखिए यहाँ पे अगर हम समझेंगे, एक वर्ड है अपने पास डाउट, ठीक है, डाउट संदेह के लिए होता है, या फिर हम कह सकते हैं डाउटफुल, ठीक। एक वर्ड अपने पास है डाउट और या फिर हम कह सकते हैं डाउटफुल। तो डाउट या डाउटफुल हुआ।
तो डाउट या डाउटफुल की जब हम इसकी कहानी के बारे में डिस्कस करेंगे तो इसके साथ पेयर के रूप में या तो आप इफ़ का यूज कर सकते हैं या तो आप वेदर का। यानी डाउट या डाउटफुल की हम बात करें तो इसके साथ दो यूज हो सकता है। एक, या तो आप इफ़ का यूज करिए या तो आप इसके साथ वेदर का यूज करिए। अब बात आती है कि सर इफ़ या वेदर ठीक है यूज कर सकते हैं, लेकिन शर्त यह है कि सेंटेंस हमेशा अफर्मेटिव होना चाहिए। ठीक है, आप हमेशा अफर्मेटिव सेंटेंस की बात करेंगे। अब जब मैं बात करता हूं अफर्मेटिव सेंटेंस, तो अफर्मेटिव सेंटेंस से मेरा मतलब होता है कि ऐसा सेंटेंस जो ना तो प्रश्नवाचक हो और ना ही एक्चुअल में नेगेटिव हो। अर्थात यूं कह सकते हैं कि पॉजिटिव सेंटेंस जो होते हैं जिसमें किसी भी प्रकार के नेगेटिव वर्ड्स का यूज नहीं किए जाते हैं, they are actually called as affirmative sentences. मतलब उनको हम अफर्मेटिव की श्रेणी में रख देते हैं, तो अफर्मेटिव हो जाएगा। अब अगर हम देखें और भी क्या कंडीशंस बन सकती हैं क्या, तो ऑफ कोर्स बनेगी, क्यों नहीं बनेगी। अब दूसरा यहीं पे कंडीशन अगर हम देखें कि जो इससे रिलेटेड है वो ये है कि अगर आप किसी भी सेंटेंस में जैसे डाउट या फिर डाउटफुल का आप यूज करते हैं, ठीक है, डाउट या डाउटफुल, तो इसके साथ आप पेयर के रूप में दैट को भी अलाउ कर सकते हैं। ठीक है, अब दैट का अलाउ जब किया जाएगा तो ये शर्त होती है कि सेंटेंस दो तरीके के हो सकते हैं। आप शायद समझ ही गए होंगे, या तो सेंटेंस नेगेटिव होगा यानी नेगेटिव सेंटेंस में, है ना, इसका नेगेटिव सेंटेंस में हम यूज कर सकते हैं, तो मैंने यहाँ पे नेगेटिव सेंटेंस लिख दिया, और साथ ही साथ यहाँ पे इंट्रोगेटिव सेंटेंस भी लिखा जा सकता है, तो मैंने यहाँ पे इंट्रोगेटिव सेंटेंस भी लिख दिया। तो दोनों टाइप के सेंटेंस में इसका यूज किया जा सकता है, यानी डाउट या डाउटफुल के साथ पेयर के रूप में आप दैट का यूज करेंगे। सेंटेंस की अगर हम बात करें तो सेंटेंस या तो सेंटेंस नेगेटिव होगा या तो इंट्रोगेटिव। तो नेगेटिव इंट्रोगेटिव में हम एक्चुअल में डाउट या डाउटफुल के साथ दैट का पेयर यूज करते हैं। और अफर्मेटिव हुआ तो अफर्मेटिव की कंडीशन में हमेशा या तो आप इफ को अलाउ करेंगे या फिर आप वेदर को अलाउ करते हैं। जैसे आइए एग्जाम्पल के माध्यम से देखते हैं कि भाई कैसे, मैंने कहा इज ही डाउटफुल, ये is he, is he doubtful, doubtful that, ठीक है, मैंने कहा is he doubtful that, okay, you will, you will come here on time, on time. अब अगर आप पाएंगे तो ये सेंटेंस क्या है, मैंने कहा इज ही डाउटफुल, है ना, क्या वो डाउटफुल है कि आप यहाँ समय पर आएंगे, is he doubtful that you will come here on time. तो यहाँ पे इज ही डाउटफुल की कंडीशन बनी है, अर्थात इंट्रोगेटिव है। तो इंट्रोगेटिव होने की वजह से यहाँ डाउटफुल के साथ पेयर किसका आ रहा है, तो आप बोलेंगे दैट। ठीक है, मैंने कहा आई डोंट डाउट, ये देखिए आई डोंट, मैंने कहा आई डोंट डाउट, ये सेंटेंस लिखने जा रहा हूं। मैंने कहा I don't doubt that, that they will help you, they will will help you, help you, ये सेंटेंस हो गया। मैंने कहा आई डोंट डाउट, सेंटेंस है I don't doubt that they will help you, ठीक। तो अब यहाँ पे क्या है, डाउट है, सेंटेंस कैसा है, नेगेटिव है, तो अगेन आप किसका यूज कर रहे हैं, दैट का, ठीक है। हाँ, फिर मैंने कहा एक दूसरा सेंटेंस, ठीक है, ही इज, ही इज, मैंने कहा ही इज डाउटफुल, ठीक, ही इज डाउटफुल इफ, ठीक है, he can, he can, okay, clear this exam, this exam, ये हो गया। अब इस सेंटेंस को आप देख लीजिए, इनफ है आपको, इतना पर्याप्त है समझने के लिए। तो यहाँ पे आप देखेंगे डाउटफुल है, और डाउटफुल के साथ यहाँ पे मैंने किसका यूज किया है, तो आप बोलेंगे इफ, आई इफ के स्थान पे आप पेयर में, आ, वेदर का भी यूज कर सकते हैं। इफ के स्थान पे आप चाहें तो वेदर का भी यूज कर सकते हैं, क्योंकि गिवन सेंटेंस जो है वो अफर्मेटिव में है, तो आप कह सकते हैं he is doubtful, he is doubtful, और उसके बाद आप वेदर यूज करेंगे, फिर he can clear this exam. तो मुझे लगता है ये पॉइंट आपको क्लियर हो गया होगा कि सेंटेंस नेगेटिव या इंट्रोगेटिव हुआ, नेगेटिव या इंट्रोगेटिव, तो डाउट या डाउटफुल के साथ पेयर बनेगा दैट का, और अगर अफर्मेटिव हुआ तो ऐसी स्थिति में आप हमेशा या तो इफ या तो आप वेदर की कंडीशन को रख देंगे। मुझे लगता है ये पॉइंट आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा, कोई भी समस्या या कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, ठीक। बहुत आसान चीजों, आसान तरीके से समझना है, हर वो पॉइंट जो आपके एग्जाम में आ सकते हैं, जो एग्जाम में जहां से क्वेश्चन बनते हैं, उन सभी पॉइंट्स को हमें कवर करना है, तभी एक क्लियरिटी आएगी, क्लियरिटी ऑफ थॉट्स होंगे, ठीक है। हाँ चलिए, मुझे लगता है ये पॉइंट क्लियर हो गया होगा। संदेह प्रकट करने के लिए किया जाता है, तो डाउट या डाउटफुल से संदेह का भाव प्रकट करने के लिए हम यूज कर सकते हैं, ठीक। अब बात आती है अगले की, और भी समझ लेते हैं कि कुछ इंपॉर्टेंट कंजंक्शंस के बारे में। अच्छा, जैसे ध्यान से देखना है, अब यहाँ पे एक वर्ड है अपने पास अंटिल, ठीक है, इनसे क्वेश्चन हमेशा बनता है। अगर किसी सेंटेंस में अंटिल की बात की जाती है तो अंटिल किसके लिए आता है, तो ये आएगा हमेशा समय के लिए, ठीक है। इसका यूज किसी भी सेंटेंस में जब भी किया जाता है तो ये टाइम को रिप्रेजेंट करने के लिए यूज होता है। वहीं पे अगर हम दूसरे वर्ड की बात करें तो अपने पास है अनलेस, ठीक है, अपने पास दूसरा जो वर्ड है वो है अनलेस। अब अनलेस किसी भी सेंटेंस में आता है तो ये कंडीशन को डिनोट करता है, ठीक है। ये किसको डिनोट करेगा, तो आप बोलेंगे ये कंडीशन को डिनोट करने का काम करता है। तो अनलेस और अनटिल दो चीजें हुई, होप करता हूं ये चीज आप समझ गए होंगे। तो अनटिल किसके लिए आएगा, तो आप बोलेंगे अनटिल के समय के लिए, और अनलेस किसके लिए आता है, कंडीशन के लिए। दूसरा, अनलेस और अनटिल किसी भी सेंटेंस में जब यूज किए जाते हैं तो ये अपने आप में एक नेगेटिव सेंस देते हैं। मतलब ये हुआ कि ये एक नेगेटिव वर्ड्स हैं, चाहे आप अनलेस की बात करें या या अनटिल की। तो आप जिस भी क्लॉज में या जिस भी सेंटेंस में या जो क्लॉज इनसे रिलेटेड होगा उसमें किसी भी स्थिति में अन्य नेगेटिव वर्ड का यूज नहीं किया जाता है। वजह क्या है? क्योंकि आपको पता है कि ग्रामर में डबल निगेटिव के जो कॉन्सेप्ट्स होते हैं उनका अलाउ नहीं किया जाता है। एडवा में मैंने पढ़ाया था कि जैसे hardly, scarcely, rarely, seldom, little, ये कुछ ऐसे वर्ड्स होते हैं जो अपने आप में निगेटिव सेंस देते हैं, यानी इनके अलावा भी बहुत सारे वर्ड्स हैं। तो अगर किसी भी सेंटेंस में अनलेस का यूज कर दिया जाए या फिर अनटिल का, तो इनके साथ किसी अन्य नेगेटिव वर्ड को फॉलो नहीं किया जाएगा। वजह है क्योंकि ये अपने आप में नेगेटिव सेंस देने का काम करते हैं। तो कोई वर्ड अगर नेगेटिव है तो फिर उसके साथ लगाना कोई औचित्य नहीं बनता है। अब यहां पे देखते हैं, मैंने कहा, ठीक, एक सेंटेंस मैंने कहा let us wait, let us wait. अब ध्यान समझिएगा, मैंने कहा let us wait, मैंने कहा until, until the doctor, okay, the doctor comes, ये ये सेंटेंस हुआ। मैंने कहा let us wait until the doctor comes, है ना, आइए प्रतीक्षा करते हैं जब तक कि डॉक्टर आ नहीं जाता है। तो let us wait until the doctor comes, इसका मतलब यहाँ पे केवल प्रतीक्षा करने की बात हो रही है, इंतजार करने की बात हो रही है। और अगर इंतजार करने की बात हो रही है तो यहाँ पे कोई काम करने की बात नहीं की जा रही है, बल्कि आपको यहाँ पे सेंटेंस को रीड आउट करने के बाद कंक्लूड कर पाए होंगे आप कि समय की बात हुई है। तो टाइम के कॉन्टेक्स्ट में हमेशा अनटिल को प्रेफर किया जाता है। जैसे मैंने कहा you can not do anything, मैंने कहा you can, ठीक, you can not do anything, you can do okay anything, ये मैंने लिखा you can do anything okay unless you work hard. अब यहां पे लिख सकते हैं unless, unless you work hard, ये देखिए वर्क हार्ड, ठीक है। मैंने कहा you can not do anything unless you work hard, आप कुछ भी नहीं कर सकते हैं जब तक कि आप कड़ी मेहनत नहीं करते हैं। तो you can not do anything unless you work hard, ये कंडीशन यहां पे रख दी गई। अब यहां पे आप देखेंगे तो इस पार्ट में यहां, मतलब अगर मैंने कहा अनलेस, तो इसका मतलब अनलेस से रिलेटेड क्लॉज ये वाला हो गया ना, मतलब अनलेस के बाद जितने भी वर्ड्स हैं वो अनलेस से रिलेटेड क्लॉज से संबंधित होंगे, यही, यही तो बोलेंगे। तो इस क्लॉज में किसी अन्य निगेटिव वर्ड को आप फॉलो नहीं करेंगे। मैंने कहा you can not do anything unless you work hard, जब तक कि आप कड़ी मेहनत नहीं करते हैं आप कुछ भी नहीं कर सकते हैं, ठीक है। एक आध दो सेंटेंस और देख लेते हैं। आ, ये खूब पॉपुलर है। मैंने कहा wait here until I come back, मैंने कहा wait here okay until, until I come back, I come back, ठीक, ये हो गया भाई। मुझे लगता है ये पॉइंट आपको समझ में आ गया होगा। तो मैंने कहा wait here until I come back, है ना, प्रतीक्षा करिए जब तक कि मैं वापस आ नहीं जाता हूँ। तो wait here until I come back की कंडीशन यहाँ पे रख दी गई है। इस तरीके से आपको चीज़ों को समझते हुए करना है, कोई भी कंफ्यूजन ये डाउट बिल्कुल नहीं होना चाहिए, ठीक है। फिर मैंने कहा एक, एक आध दो सेंटेंस और देख लीजिए। मैंने कहा you can not support your family, you can't, ठीक है, सपोर्ट, you can't support, ठीक है, your family, your, you can not support your family, your family, okay, you can not support your family unless, ठीक है, unless you find a job, you find a job, ये देखिए, तो unless you find a job की कंडीशन बन गई, ठीक। ये तो मैंने कहा you can not support your family unless you find a job, तो आप परिवार की, अपने परिवार का सपोर्ट नहीं कर सकते हैं, you can not support your family जब तक कि आप एक नौकरी नहीं पा जाते हैं। यानी यहाँ पे शर्त रखी गई है और शर्त के कॉन्टेक्स्ट में हमेशा अनलेस को ही प्रेफर किया जाता है। तो मुझे लगता है ये पॉइंट आप समझ गए होंगे। इसको आप if not बोल सकते हैं, ये आप इसको if not के सेंस में याद रख सकते हैं कि ये निगेटिव सेंस देने का काम करेगा। तो you can not support your family unless you find a job. इसी तरीके से wait here until I come back, ये समय बता रहा है। यहाँ पे you can not do anything unless you work hard, ये कंडीशन रख रहा है। और यहाँ पे अगेन टाइम की बात की गई है। तो होप करता हूँ ये लाइन आपको बढ़िया से समझ में आई होगी। यहाँ पर कोई भी कंफ्यूजन या कोई डाउट नहीं हुई होगी। अगले कॉन्सेप्ट को अगर देखें, again there are many concepts which are very important. तो अब देखेंगे, जैसे अब समझिएगा थोड़ा सा, एक वर्ड यहाँ पे होता है एज if, ठीक है, यहाँ पे एज if होता है, ठीक, एक एज if होता है और एक इसी तरीके से होता है एज दो, यानी दो होते हैं, एक होता है एज if और दूसरा क्या होगा एज दो। अब एज if as दो की जब हम बात करेंगे तो इसका हिंदी में मतलब होता है मानो या जैसे, ठीक है, आप बोलेंगे मानो या फिर आप कह सकते हैं जैसे, ठीक है, मानो या जैसे के सेंस में यूज करेंगे। तो इसमें अनरियल कंडीशन को डिनोट करने के लिए इसका यूज किया जाता है, या यूँ बोले तो हाइपोथेटिकल कंडीशन डिनोट की जाती है। मैं यहाँ पे लिखे दे रहा हूँ अनरियल कंडीशन को दर्शाने के लिए, यहाँ पे आप लिख सकते हैं कि अनरियल कंडीशन, ठीक है, अनरियल कंडीशन को दर्शाने के लिए, ठीक है, दर्शाने के लिए, अनरियल कंडीशन को दर्शाने के लिए, यानी अनरियल कंडीशन को दर्शाने के लिए हम इसका यूज करते हैं एज if, या फिर आप यूज कर सकते हैं एज दो, ठीक है। अवास्तविक कंडीशन जो सत्य से कोई भी उनका लेना देना नहीं होता है। जनरली जो आपके एग्जाम में क्वेश्चन बनते हैं या फिर बनेंगे, इससे रिलेटेड एक्चुअल में इस पर्टिकुलर, अ, कंजंक्शन की मैं बात करूँ तो एक्सप्रेशन आप इसको ऐसे बनाएँगे। एक्सप्रेशन की जब हम बात करते हैं तो आप लिखेंगे यहाँ पे प्रेजेंट, या तो आप प्रेजेंट टेंस लिख दीजिए या तो आप यहाँ पे पास्ट टेंस लिख सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे प्रेजेंट ये पास्ट टेंस आपने यूज किया, ठीक। उसी तरीके से आप यहाँ पे या तो एज if का यूज करेंगे, एज if हो गया, या फिर आप यहाँ पे एज दो की कंडीशन को रख देंगे, ठीक है। और सबसे खूबसूरत बात यह है, यानी एज if as दो के बाद सब्जेक्ट जब आप रखते हैं सब्जेक्ट, ठीक है, ये आपने सब्जेक्ट रखा। अब यहाँ पे सब्जेक्ट का कोई भी फर्क नहीं पड़ेगा, यहाँ पे सब्जेक्ट चाहे सिंगुलर हो या फिर प्लूरल हो, आप हर स्थिति में आप वर का यूज करते हैं। ये पॉइंट सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट बन जाता है। मैंने कहा कि यहाँ पे पहले यानी एज if as दो के पहले वाला जो क्लॉज होगा, ये पहले जितने भी स्टेटमेंट्स जो भी बात कही गई होगी, सेंटेंस होगी, उस सेंटेंस को चाहे आप प्रेजेंट टेंस की मदद से लिख सकते हैं या फिर उस सेंटेंस को आप पास्ट टेंस की मदद से लिख सकते हैं। लेकिन एज if as दो के बाद वाला जो क्लॉज होगा या पार्ट होगा तो उसमें सब्जेक्ट कैसा भी हो, सब्जेक्ट सिंगुलर भी हो सकता है और सब्जेक्ट प्लूरल भी हो सकता है, लेकिन जो कंडीशन होगी एक्चुअल में वहां पे वर्ब की जो स्थिति को रखा जाएगा वो हर कंडीशन में आप वर्ब को ही प्रेफर करेंगे। ये मैटर ही नहीं करेगा कि सिंगुलर है कि प्लूरल है, आप हर स्थिति में वर्ब को रखेंगे क्योंकि अवास्तविक चीजों को डिनोट किया जा रहा है, अनरियल कंडीशन को वहां पे डिनोट करने की बात की गई है, ठीक। या फिर आप दूसरे पॉइंट में आप ऐसे भी लिख सकते हैं, कई बार दे सकता है तो एक कदम मैं और आगे लिख दे रहा हूं। जैसे ये चीज तो मान लीजिए चलिए ठीक है कि यहाँ पे प्रेजेंट या फिर मैंने लिख दिया पास्ट टेंस, ठीक है, प्रेजेंट या फिर मैंने पास्ट टेंस का यूज कर दिया, ठीक। तो प्रेजेंट या पास्ट टेंस का आपने यूज कर दिया, फिर उसी तरीके से यहाँ पे एज if आ गया और फिर इसी तरीके से एज दो, ठीक है, एज if या फिर मैंने यहाँ पे एज दो लिख दिया। अब यहाँ पे आगे आप लिख सकते हैं कि मतलब जो भी पार्ट होगा वो पास्ट इंडेफिनिट में होगा, ठीक है। जो भी आप पार्ट को यूज करेंगे तो अगेन वो पार्ट पास्ट इंडेफिनिट की मदद से लिखा जाता है। ये रेयर केस बनेगी, बाकी पहले वाले से ही स्थिति बनेगी। तो प्रेजेंट, प्रेजेंट या पास्ट टेंस होगा एज if as दो, फिर उधर पास्ट इंडेफिनिट वाली कंडीशन बन जाएगी। जैसे एग्जांपल देखिए, मैंने कहा ही टॉक्स, ये देखिए मैंने कहा ही टॉक्स, ये सेंटेंस है, मैंने कहा he talks as if, as if he were, ठीक है, ही वर माय बॉस। ये देखिए he talks as if he were my boss. मैंने कहा you behaved, you behaved, ठीक है। अब यहां पे you behaved, अब मैं कह दिया, ठीक है, as if, as if, okay, you were an actor, an actor, ठीक है, ओके, तो ये यहाँ पे सेंटेंस देखिए, यहाँ पे दो सेंटेंस है। मैंने कहा he talks as if he were my boss, वो ऐसे बात करता है मानो वो मेरा बॉस हो, ठीक है, मानो ये जैसे वो मेरा कोई मेरा बॉस हो। तो ही टॉक्स, वो ऐसे बात करता है मानो वो मेरा बॉस हो। तो you behaved as if you were an actor, आपने ऐसा व्यवहार किया मानो कोई एक्टर हो, ठीक है। तो इस प्रकार के थॉट देने के लिए आप यहाँ पे किसका यूज करेंगे, तो आपने बोला एज if, यहाँ पे भी क्या है एज if, यहाँ पे आप एज if के स्थान पे चाहे तो आप एज दो भी लिख सकते हैं, ये ठीक है, ये हो गया। होप करता हूँ ये पॉइंट आपको समझ में आ गया होगा, यहाँ तक किसी भी प्रकार के डाउट्स या कंफ्यूजन नहीं हुआ होगा। अच्छा, एक यहाँ पे चलिए, ये तो एज if as दो वाली कंडीशन आपको बता ही दिया। एक अनरियल कंडीशन if की भी मदद से होती है, तो यहीं पे चूंकि अनरियल कंडीशन के बारे में ही देख रहे हैं तो बस दो लाइन में समझ लेते हैं और एक पॉइंट को, ठीक है। जैसे यहाँ पे इफ होता है ना, इफ, तो इफ और यहाँ पे इफ की जब हम बात करेंगे तो ये इफ वाली कंडीशन बन गई, ठीक है। हाँ, तो इफ वाला होगा, फिर उसके साथ सब्जेक्ट होता है और यहीं पे वर की कंडीशन को रख दिया जाता है और फिर यहीं पे कॉमा, फिर आप सब्जेक्ट का यूज करते हैं और दूसरे पार्ट में आप वुड को फॉलो कर देते हैं, ठीक है, वुड को आप फॉलो करते हैं। तो ये एक स्ट्रक्चर बनता है ये वाला, ठीक है। इसमें एक्चुअल में इस एक्सप्रेशन का यूज अनरियल कंडीशन के लिए होता है। आप लिख सकते हैं कि अनरियल कंडीशन के लिए, ठीक है, हाँ, यहाँ पे आप लिख सकते हैं अनरियल कंडीशन के लिए। तो चूंकि वहां पे एज if as दो मैंने पढ़ाया तो इसी से रिलेटेड है, तो मैं इसको भी यहाँ पे पॉइंट आउट कर दे रहा हूं। तो मैंने कहा कि अनरियल कंडीशन के लिए, तो जैसे एग्जांपल देख लेते हैं। मैंने कहा if I वर, ठीक है, if I were a doctor, if I were a doctor, ठीक है, फिर यहां पे मैंने लिखा I would, okay, save, save his life. ये देखिए मैंने कहा if I were a doctor I would save his life. यहां पे if I were a bird, if I were a bird, ये मैंने लिखा if I were a bird I would fly in the sky. तो आप लिखेंगे I would, I would fly, ठीक है, in the sky, in the sky, ये कंडीशन यहाँ पे बन गई। अब यहाँ पे आप देखेंगे हर वाली स्थिति में तो यहाँ पे भी वर है और यहाँ पे भी वर है। दूसरे पार्ट को आप देखिए तो यहाँ पे वुड है और यहाँ पे क्या है, वुड है। मैंने कहा if I were a doctor I would see, okay, I would save his life. यदि मैं एक डॉक्टर होता तो मैं उसके प्राण को बचा लेता या उसके जीवन को बचा लेता। If I were a bird I would fly in the sky. यदि मैं आकाश में चिड़िया होती या होता तो मैं आकाश में उड़ता। यानी क्या वास्तविक घटना है? नहीं, ये एक हाइपोथेटिकल सिचुएशन है जो काल्पनिक स्टेटमेंट को डिनोट करने का काम करता है। जस्ट आपकी एक कह सकते हैं कि इमेजिनेशन है, तो इमेजिनेशन को आप एक्चुअल में डिनोट करने का प्रयास कर रहे हैं। तो होप कर रहा हूँ सेशन आपको बढ़िया लगा होगा, आपने सारी चीज़ों को बहुत अच्छे से समझा होगा।
अभी इसके बचे हुए जो कॉन्सेप्ट्स होंगे उनको नेक्स्ट लेक्चर में हम देखेंगे, क्योंकि ये कंजंक्शन अभी पूरा नहीं हुआ है। अगले टॉपिक में इसको हम वाइंड अप कर देंगे, यानी अगला जो सेशन होगा तो अगले सेशन में इसको हम वाइंड अप कर देंगे। इसी तरीके से आपको पढ़ना है एक पॉजिटिव अप्रोच के अप्रोच बना करके, और ऐसे स्टडी करना है कि जो एग्जाम में क्वेश्चन बनते हो। कुछ भी अनावश्यक तरीके से पढ़ने की आवश्यकता नहीं है। आप हमेशा उन आप कंटेंट को पढ़ें, आप उन्हीं चीज़ों को पढ़ें जो एग्जाम में बनते हैं। अनावश्यक पढ़ने की कोई आवश्यकता नहीं होती है। तो आज के लिए इतना ही, नेक्स्ट लेक्चर में फिर मिलेंगे इसी के जहां से मैंने खत्म किया इसी के आगे से। तो थैंक यू सो मच.